हेलो स्टूडेंट, आज हम CONCEPT OF TRIGONOMETRY के विषय में पढ़ेंगे। एक्सप्लेनेशन हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा ताकि हिंदी मीडियम स्टूडेंट और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। चलिए शुरू करते हैं। What is trigonometry? Trigonometry is a study of a sides of a right angle triangle and a corresponding angle between them. कहने का मतलब ये है कि TRIGONOMETRY में हम राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स और उनके बीच में जो एंगल्स होते हैं उनके रिलेशन को स्टडी करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर देखिए, हर एक चीज़ आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ आएगी। देखिए ए बी सी एक राइट एंगल ट्राइंगल है। राइट एंगल ट्राइंगल का मतलब उसमें एक एंगल 90 डिग्री होना चाहिए। जैसे यहाँ पे ये देखिए, और ये जो साइन बना है आपका इस तरह से, ये 90 डिग्री एंगल का साइन होता है, यानी कि समकोण। 90 डिग्री एंगल को समकोण भी कहते हैं हिंदी में। अब देखिए 90 डिग्री एंगल, देखिए ये एंगल यहाँ से बना है, यानी कि कोई भी चीज होती है उसका कुछ आधार होता है, तो इसको हम बेस बोलेंगे क्योंकि ये बीसी से जाकर बना हुआ, तो बीसी, तो क्योंकि इसकी शुरुआत यहाँ से हुई इसलिए बीसी इज अ बेस, हिंदी में हम आधार बोलते हैं। फिर एंगल के सामने वाली जस्ट अपोजिट साइड, या यूं कह लें सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है। देखिए तो परपेंडिकुलर को हिंदी में हम लंब बोलते हैं, तो यहाँ पे क्या है, बी ए परपेंडिकुलर हो गया। और सबसे खास बात, राइट एंगल ट्राइंगल में जो लॉन्गेस्ट साइड होती है उसे हम हाइपोटेनस बोलते हैं, यानी कि कर्ण। ये देखिए, आप सबसे पहले लॉन्गेस्ट साइड आइडेंटिफाई कर लीजिए राइट एंगल ट्राइंगल में, आधा काम आपका आसान हो जाएगा कि क्या बेस है, क्या हाइपोटेनस है, क्या परपेंडिकुलर है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब देखिए, मान लीजिए ये तो यहाँ पे बेस था, अगर मान लीजिए ये बेस था पूरा, मान लीजिए ये एंगल यहाँ पर होता तो बेस क्या होती। अब देखिए ये दूसरा केस है, इसमें आप समझेंगे इन ट्राइंगल एबीसी। अब देखिए एंगल यहाँ से बना, देखिए जहां से शुरुआत हुई है उसको हम बेस मान लेंगे। देखिए ए बी, अब यहाँ पर बेस क्या है, ए बी, क्योंकि शुरुआत यहाँ से हुई है। लॉन्गेस्ट साइड क्या है, हाइपोटेनस, यानी कि ए सी, ये हो गया। अब बेस ये हो जाएगी A B, A B is a base, और बेस के सामने यानी कि जस्ट अपोजिट होता है परपेंडिकुलर, तो यहाँ पे बी सी परपेंडिकुलर हो जाएगा, ए सी हाइपोटेनस का काम करेगी। मेरे ख्याल से कंसेप्ट क्लियर है कि कैसे चेंज होता। अब कभी-कभी क्या होता है, यहाँ पर देखिएगा, ये वैसे 90 डिग्री का साइन है, इस तरह से एंगल बना हो। अब किसको इसमें परपेंडिकुलर मानेंगे, किसको बेस मानेंगे। सबसे पहली बात, सबसे पहले आइडेंटिफाई करिए लॉन्गेस्ट साइड यानी कि हाइपोटेनस। एसी हमारी हाइपोटेनस हो गई। अब देखिए अगर ये एरो इस तरह से दिया है, अगर इस तरह से एरो दिया तो अच्छी बात है, नहीं दिया है, इस तरह से दिया है तो यानी कि जहां से शुरुआत हुई वो बेस हो जाएगा, यानी कि बीसी बेस हो जाएगा, और जिस पर जाके टच कर रहा है वो परपेंडिकुलर हो गया। मान लीजिए ये सिंपली ऐसे दे दिया गया है, एरो नहीं पता, तो आप किसी को भी बेस मान सकते हैं, किसी को भी परपेंडिकुलर, यानी कि ए बी और बी सी में से किसी को बेस और किसी को परपेंडिकुलर मान सकते हैं, जब ये एरो इंडिकेट ना हो कि कहां से शुरुआत हुई है, किधर गया है। ये मैं तब की बात कर रहा हूं। मेरे ख्याल से TRIGONOMETRY में अब आपको बेहतर क्लियर हो रहा होगा कि बेस क्या है, हाइपोटेनस क्या है, परपेंडिकुलर क्या है। और राइट एंगल ट्रायंगल को हिंदी में समकोण त्रिभुज भी कहते हैं, क्योंकि बच-, मैंने बहुत अवसर पे देखा है बच्चों को कि उनको समझ ही नहीं आता है कि किस प्रकार से बेस निकाले, किस प्रकार से हाइपोटेनस निकाले, किस प्रकार से परपेंडिकुलर निकाले। मेरे अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होते हैं, किस प्रकार से उन्हें फाइंड किया जाता है। I hope you have understand the concept of everything that I have narrated in this video. Stay blessed, stay at home since corona is going on. और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। Thank you. जय हिंद, जय भारत।